Hello everyone, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है हिंदी निबंध स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूँगा। तो फ्रेंड्स, ये लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी का एक प्रसिद्ध नारा है। इसी टॉपिक पर आज हम निबंध लिखेंगे। तो चलिए एक स्लोगन के साथ इस निबंध को शुरू करते हैं। हमारा ये स्लोगन लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी के ऊपर है, उनके सम्मान में है। तो चलिए शुरू करते हैं। स्वराज है जन्म सिद्ध अधिकार हमारा, दिया था जिसने ये महान नारा, लोकमान्य की उपाधि से नवाजा था उसको, महान क्रांतिकारी बाल गंगाधर तिलक, बदला था उसने क्रांति का रुख सारा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने बाल गंगाधर तिलक जी के ऊपर उनके सम्मान में एक नारा लिख दिया है। अब हम ये निबंध शुरू कर देंगे। स्वराज यानी कि स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे। वो नारा जिसने अंग्रेजी हुकूमत के नाक में दम कर दिया था, पूरे देश में क्रांति ला दी थी। यह नारा दिया था स्वतंत्रता सेनानी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने। आज हम भारत में जिस परिवेश में रह रहे हैं उसके पीछे इस नारे का काफ़ी महत्व है। स्वराज शब्द का अर्थ इसी शब्द में छिपा है। स्वराज का शाब्दिक अर्थ है स्वशासन या अपना राज्य। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के समय प्रचलित यह शब्द आत्मनिर्णय तथा स्वाधीनता की मांग पर बल देता था। यूँ तो स्वराज शब्द का प्रयोग पहले भी किया जाता रहा है, परंतु यह तब और ज़्यादा सुर्खियों में आया जब बाल गंगाधर तिलक ने 1916 में होम रूल लीग की स्थापना के समय यह उद्घोषणा की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। तिलक एक मशहूर स्वतंत्रता सेनानी थे। बाद में इन्हें लोकमान्य की उपाधि दी गई। भारत में राष्ट्रवाद की चेतना को हर भारतीय के अंदर जगाने वाले तिलक ने हर भारतीय के अंदर स्वराज का दीप जलाया था। आज़ादी से पूर्व देश में अराजकता की स्थिति थी। भारत के जन और धन दोनों पर ही अंग्रेजों का राज था। उस समय बहुत से क्रांतिकारियों ने अपने अपने तरीकों से देश को आज़ाद कराने में अहम योगदान दिया, परंतु उस समय तिलक के इस नारे ने देशवासियों के दिलों में पूर्ण स्वराज का जज्बा पैदा कर अंग्रेजों को देश से खदेड़ने में अहम भूमिका निभाई। महात्मा गांधी ने तिलक को आधुनिक भारत का निर्माता और जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें भारतीय क्रांति के जनक की उपाधि से नवाजा था।
तिलक की स्वराज की मांग ने देश को एक ऐसा आधार दिया जिसके बल पर आज हम भारतवासी एक आज़ाद देश में आज़ादी से भरी सांस ले रहे हैं। हम तिलक जैसे महान क्रांतिकारियों के कर्ज तो अदा नहीं कर सकते, पर इतना ज़रूर कर सकते हैं कि महान क्रांतिकारियों द्वारा दी गई आज़ादी की विरासत को संभाल कर रखें, उनके द्वारा दिलाए गए पूर्ण स्वराज की अवधारणा को निरंतर बनाए रखें। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये निबंध लिखने के बाद हम लास्ट में एक स्लोगन फिर से लिखेंगे। यह स्लोगन फिर से बाल गंगाधर तिलक जी के सम्मान में होगा। हमारा स्लोगन है, आज़ादी के उस मतवाले के दिल में था एक सपना, देश में पूर्ण स्वराज का अधिकार हो बस अपना। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये निबंध कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Best of luck, thanks for watching.